जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही यशस्वी और महान व्यक्ति के बारे में जो भारत के परमाणु विज्ञान के या न्यूक्लियर जो अपना कार्यक्रम था उसके फादर कहे जाते हैं, डॉक्टर होमी भाभा। डॉक्टर जहांगीर होमी भाभा का जन्म 30 अक्टूबर 1909 को मुंबई में हुआ था। एक बहुत ही संपन्न पारसी परिवार में हुआ था और इन्होंने भारत के परमाणु कार्यक्रम को अपने बलबूते पे बहुत आगे तक ले गए। तो आज हम इन्हीं के बारे में बात करेंगे क्योंकि इनका आज जन्मदिन है 30 अक्टूबर को। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का STUDY SHINE FOR SHINE के प्लेटफॉर्म पे। आज हम लोग बात करेंगे डॉक्टर जहांगीर भाभा के बारे में। इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel study shine for shine, और वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा, लाइक मार देना आप लोग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इनके बारे में बात करेंगे डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा के बारे में। इनका जन्म 30 अक्टूबर 1909 को मुंबई में हुआ था। ये फाउंडर मेंबर थे Tata institute of fundamental research के। इस इनके पिताजी एक लॉयर थे। भाभा के अंकल जो थे दोराब जी टाटा जी, ये टाटा के फाउंडर थे। तो चलिए इनके बारे में बात करते हैं। भारत के एक प्रमुख वैज्ञानिक और स्वप्न दृष्टा थे जिन्होंने भारत के परमाणु कार्यक्रम की संकल्पना की। उन्होंने मुट्ठी भर वैज्ञानिकों की सहायता से मार्च 1944 में नाभिकीय ऊर्जा पर अनुसंधान आरंभ किया। उन्होंने नाभिकीय विज्ञान में तब तक कार्य आरंभ किया जब अविच्छिन्न श्रृंखला अभिक्रिया का ज्ञान नहीं के बराबर था और नाभिकीय ऊर्जा से विद्युत उत्पादन की कल्पना को कोई मानने को तैयार नहीं था। और आज देखिए कि परमाणु रिएक्टर से ही विद्युत उत्पादन कई जगहों पे होता है। उन्हें architect of Indian atomic energy programme भी कहा जाता है। भाभा का जन्म मुंबई के एक संभ्रांत पारसी परिवार में हुआ था। उनकी कीर्ति सारे संसार में फैली, इतना अच्छा काम किए वो। भारत वापस आने पर उन्होंने अपने अनुसंधान को आगे बढ़ाया। भारत को परमाणु शक्ति बनाने के मिशन में प्रथम पग के तौर पर उन्होंने 1945 में मूलभूत विज्ञान के उत्कृष्टता के केंद्र Tata institute of fundamental research की स्थापना की। 1945 में टाटा रिसर्च फंडामेंटल रिसर्च की स्थापना की।
डॉक्टर भाभा एक कुशल वैज्ञानिक और प्रतिबद्ध इंजीनियर होने के साथ साथ एक समर्पित वास्तुशिल्पी, सतर्क नियोजक एवं निपुण कार्यकारी थे। वे ललित कला व संगीत के उत्कृष्ट प्रेमी तथा लोकोपकारी थे। उन्नीस में भारत सरकार द्वारा गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के प्रथम अध्यक्ष नियुक्त हुए। उन्नीस सौ तिरपन में जिनेवा में अनुष्ठित विश्व परमाणु वैज्ञानिक महासम्मेलन की अध्यक्षता किया। परमाणु, भारतीय परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का जनक 24 जनवरी उन्नीस को एक विमान दुर्घटना में अपने इस शरीर को त्याग किया। उन्होंने मुंबई से, अब उनके थोड़ा शिक्षा के बारे में बात कर लेते हैं। उन्होंने मुंबई से कैथेड्रल और जॉन केनन स्कूल से पढ़ाई की, फिर एल्फिस्टन कॉलेज मुंबई और रॉयल इंस्टीट्यूट ऑफ़ साइंस से बीएससी पास किया। मुंबई में पढ़ाई पूरी करने के बाद भाभा वर्ष 1927 में इंग्लैंड के कैस कॉलेज कैम्ब्रिज इंजीनियरिंग में पढ़ाई करने गए। कैम्ब्रिज विद्यालय में रहकर, विश्वविद्यालय में रहकर 1930 में स्नातक की उपाधि प्राप्त की, ग्रेजुएट हुए। 1934 में या 35 में, थोड़ा कंफ्यूजन है यहाँ पे, कोई चौंतीस कोई पैंतीस बोलता है, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से उन्हें डॉक्टरेट की उपाधि फिजिक्स में दिया गया। जर्मनी में उन्होंने कॉस्मिक किरणों पर अध्ययन और प्रयोग किए। हालाँकि इंजीनियरिंग पढ़ने का निर्णय उनका नहीं था, यह परिवार की ख्वाहिश थी कि वे एक होनहार इंजीनियर बने और टाटा के कंपनी में आके काम करें। घर वालों की बात रखते हुए उन्होंने इंजीनियरिंग की पढ़ाई की, लेकिन अपने प्रिय विषय फिजिक्स से खुद को जोड़े रखा। न्यूक्लियर फिजिक्स के प्रति उनका लगाव जुनूनी स्तर तक था। उन्होंने कैम्ब्रिज से ही पिता को पत्र लिखकर अपने इरादे बता दिए कि फिजिक्स से उनका अंतिम लक्ष्य है। उनकी उपलब्धियाँ बहुत हैं, गिनाने से नहीं होगी। देश आज़ाद हुआ तो होमी जहांगीर भाभा ने दुनिया भर में काम कर रहे भारतीय वैज्ञानिकों से अपील की कि वे भारत लौट आएँ। उनकी अपील का असर हुआ और कुछ वैज्ञानिक लौटे भी। इनमें एक थे मैनचेस्टर के इंपीरियल केमिकल कंपनी में काम करने वाले होमी नौशेरवानजी सेठना। अमेरिका की मिशिगन यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएट करने वाले सेठना भाभा को काफी संभावनाएँ दिखाई दी। ये दोनों वैज्ञानिक भारत को परमाणु शक्ति संपन्न बनाने के अपने कार्यक्रम में जुट गए। यह कार्यक्रम मूल रूप से डॉक्टर भाभा की ही then था, लेकिन यह सेठना ही थे जिन्होंने यह, जिनकी वजह से भाभा के निधन के बावजूद न तो यह कार्यक्रम रुका और न ही कोई बाधा आई। उनकी इसी लगन का नतीजा था कि 1974 में सेठना ने तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को बताया कि उन्होंने शांतिपूर्ण परमाणु विस्फोट की तैयारी पूरी कर ली है। यह भी पूछा कि क्या वे इस सिस्टम को शुरू कर सकते हैं। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बता दिया कि एक बार सिस्टम शुरू होने के बाद इसे रोकना संभव नहीं होगा। ऐसे में अगर वे मना कर देंगे तो उसे आगे नहीं सुना जा सकेगा, क्योंकि तब तक विस्फोट होकर ही रहेगा। इंदिरा गांधी की हरी झंडी मिलते ही तैयारियाँ शुरू हो गई और अगले ही दिन 18 मई को सेठना ने कोड वर्ड में इंदिरा गांधी को संदेश भेजा, बुद्ध मुस्कुराए।
बुद्ध मुस्कुराए, ये कोड वर्ड था किसका? परमाणु परीक्षण का। भारत का यह परमाणु विस्फोट इतना गोपनीय था कि डॉक्टर होमी भाभा ने डॉक्टर सेठना को भारत लौटने के बाद सोच समझकर केरल के अलवाय स्थित इंडियन रेयर अर्थ लिमिटेड का प्रमुख बनाया था, जहां उन्होंने मोनोजाइट रेत से दुर्लभ नाभिकीय पदार्थों के अंश निकाले। उस दौरान वे कनाडा भारत रिएक्टर साइरस के प्रोजेक्ट मैनेजर भी रहे सेठना जी। इसके बाद डॉक्टर सेठना ने उन्नीस सौ उनसठ में ट्राम्बे स्थित परमाणु ऊर्जा प्रतिष्ठान के प्रमुख वैज्ञानिक अधिकारी पद का कार्यभार संभाला। यह प्रतिष्ठान आगे चलकर भाभा परमाणु रिसर्च सेंटर बना। उन्होंने नाभिकीय ग्रेड का यूरेनियम तैयार करने के लिए थोरियम संयंत्र का निर्माण कराया। डॉक्टर सेठना ने उनके अथक प्रयासों और कुशल नेतृत्व ने उन्नीस सौ उनसठ में भाभा परमाणु अनुसंधान में प्लूटोनियम पृथक करने के प्रथम संयंत्र का निर्माण संभव हो सका। इसके डिजाइन और निर्माण का काम पूरा भारतीय वैज्ञानिक और इंजीनियरों ने ही किया। उल्लेखनीय है कि आगे चलकर इसी संयंत्र में पृथक किए गए प्लूटोनियम से वह परमाणु युक्ति तैयार की गई, जिससे विस्फोट से 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को पोखरण में बुद्ध मुस्कुराए। डॉक्टर सेठना के मार्गदर्शन में ही उन्नीस सौ सड़सठ में जादूगोड़ा झारखंड में यूरेनियम हासिल करने का संयंत्र लगा। जादूगोड़ा में जो झारखंड में जादूगोड़ा जगह है जहाँ से यूरेनियम के खदान है, वो डॉक्टर सेठना के उसमें लगा था। डॉक्टर सेठना ने तारापुर में परमाणु रिएक्टर के लिए यूरेनियम ईंधन के विकल्प के रूप में मिश्र ऑक्साइड ईंधन का भी विकास किया। पोखरण में परमाणु विस्फोट के बाद अमेरिका ने यूरेनियम की आपूर्ति पर रोक लगा दी थी। हालांकि ये रिएक्टर अमेरिका निर्मित ही थे। वह तो भला हो फ्रांस का कि जिसने आड़े समय पर यूरेनियम देकर हमारी मदद की, अन्यथा डॉक्टर सेठना तो मिश्र ऑक्साइड से तारापुर के परमाणु रिएक्टर को चलाने की तैयारी कर चुके थे। डॉक्टर सेठना स्वावलंबन में विश्वास रखते थे और किसी का काम पूरा करने के लिए किसी के एहसान की जरूरत महसूस नहीं करते थे। वैज्ञानिक काम के उन्होंने राजनीतिक दखल कतई पसंद नहीं थी। वे परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण इस्तेमाल से प्रबल पक्षधर थे। वे परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग पर उन्नीस सौ उनसठ में संयुक्त राष्ट्र में जेनेवा में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के उप सचिव रहे। डॉक्टर सेठना किसकी खोज थे? डॉक्टर भाभा के। भाभा नहीं होते तो सेठना नहीं आते इंडिया। तो सेठना डॉक्टर भाभा के चलते ही सेठना आए, इसलिए परमाणु कार्यक्रम इतना बढ़ा। डॉक्टर भाभा के नेतृत्व में भारत एक एटॉमिक एनर्जी कमीशन की स्थापना की गई। उनके एटॉमिक एनर्जी के विकास के लिए समर्पित प्रयासों का परिणाम था कि वर्ष 1956 में ट्राम्बे में एशिया का पहले एटॉमिक रिएक्टर की स्थापना की गई। ट्राम्बे एशिया का पहला एटॉमिक रिएक्टर था। केवल यही नहीं, भाभा वर्ष 1956 में जिनेवा में आयोजित UN conference of atomic energy के चेयरमैन भी चुने गए थे।
विश्व में अग्रणी भूमिका निभाने की आकांक्षा रखने वाले कोई भी देश युद्ध अथवा दीर्घकालीन अनुसंधान की उपेक्षा नहीं कर सकता। ये होमी भाभा का वाक्य है। विश्व में अग्रणी भूमिका निभाने की आकांक्षा रखने वाला कोई भी देश शुद्ध अथवा दीर्घकालिक अनुसंधान की अपेक्षा नहीं, उपेक्षा नहीं कर सकता। होमी भाभा, मेरा विवाह रचनात्मक से, मेरा विवाह रचनात्मकता से हो चुका है, ये भी उन्हीं ने कहा था। ऐसे थे हमारे होमी भाभा। इन्हीं के चलते आज हम लोग न्यूक्लियर परमाणु रिएक्टर या परमाणु बम जो भी है, इनके चलते ही हम लोग आज संपन्न हैं। तो thanks बाबा जी, जय हिंद, जय भारत। बाय बाय गाइज। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आगे का वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। Thank you, thanks for watching, जय हिंद।